उनतीस जून की ईश्वर वरदान में आपका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं आज के वरदान में कि सदा श्रेष्ठ समय प्रमाण, जो समय चल रहा है अभी वो श्रेष्ठ समय है संगम युग का प्रमाण, कर्म करते वाह वाह के गीत गाने वाले भाग्यवान आत्मा भवा। क्योंकि हमारे भाग्य बनाने वाले परमात्मा हमें गाइड करके किस तरीके के कर्म करने हैं, क्या राइट है क्या रॉन्ग है, कैसे आगे बढ़ना है, वो सब कुछ सिखाते हैं इस रंगमंच पर कर्म करते हुए। इस श्रेष्ठ समय पर सदा श्रेष्ठ कर्म करते वाह वाह के गीत मन से गाते रहो। वह मेरा श्रेष्ठ कर्म या वह श्रेष्ठ कर्म सिखलाने वाले बाबा, दोनों। मेरा श्रेष्ठ कर्म वह मेरा खाता बढ़ता जा रहा है श्रेष्ठ कर्मों का, और वह मेरे से श्रेष्ठ कर्म सिखलाने वाले बाबा, शिव बाबा। तो सदा वाह वाह के गीत गाओ, मतलब कि अंदर खुशी के, उमंग उत्साह के और आनंद के गीत गाने चाहिए। कभी गलती से भी दुख का नज़ारा देखते भी, जीवन में अड़चनें आती हैं, मुश्किलें आती हैं, दुख का नज़ारा आता है, देखते भी हाय शब्द नहीं निकलना चाहिए। हाय ये क्या हो गया, ओहो ये क्या हो गया, हाय राम, ये सब कुछ नहीं निकलना चाहिए। परमात्मा कहते हैं वह ड्रामा वाह, उसमें भी कुछ कल्याण है, उसमें वह ड्रामा वाह और वह बाबा वाह, ये दो शब्द इंपॉर्टेंट हैं, वह ड्रामा वाह और वह बाबा वाह। जो स्वप्न में भी नहीं था वह भाग्य घर बैठे मिल गया। कई जन्मों की भक्ति का हमें पाठ बजाते हुए हमारी भक्ति की जो भावना थी उसमें ज्ञान थोड़ा बहुत था लेकिन पूरा नहीं। उसका परमात्मा ने, भोले बाबा ने हमें घर बैठे हुए अपनी तरफ बुला करके ज्ञान दिया। इसी भाग्य के नशे में रहो। omshanti.